SHIKSHA SUDHAR रोजगार आज STET पीड़ित अभ्यर्थियों की तरफ से एक बड़ा वक्तव्य देने जा रहा है, इसको ध्यान से सुने। STET पीड़ित 2019 अभ्यर्थियों की बैठक पटना गांधी मैदान में 13 अक्टूबर 2019 को प्रस्तावित है। शिक्षा विभाग ने जिस तरह का रवैया STET पीड़ित अभ्यर्थियों के लिए अपनाया है, ऐसे में अभ्यर्थी अब बैठक के बाद हाई कोर्ट का रुख कर सकते हैं। अभ्यर्थी असमंजस में है क्योंकि ना ही शिक्षा विभाग ने सिलेबस जारी किया और ना ही विवादों को सुलझाया। ऐसे में अभ्यर्थी अब पटना हाई कोर्ट की तरफ रुख करेंगे। इसके लिए 13 अक्टूबर 2019 को पटना गांधी मैदान में आपात बैठक बुलाई गई है। अभ्यर्थी अब कोर्ट केस करेंगे क्योंकि शिक्षा विभाग किसी प्रकार की कोई भी जवाबदेही से बचता है और परीक्षा की तिथि भी बढ़ाने पर जब चर्चा की गई तो कोरा आश्वासन मिला है। ऐसी परीक्षा जिसका ना ही सिलेबस है, ऐसे में परीक्षा किस पैटर्न पर होगा ना शिक्षा विभाग साफ कर रहा है, ना ही सरकार इस पर कोई जवाब दे पा रही है। अभ्यर्थियों को अब हाई कोर्ट का सहारा है। पटना हाई कोर्ट में अभ्यर्थियों के द्वारा याचिका दायर की जाएगी और विभिन्न मुद्दों को सुलझाने की बात की जाएगी और जल्द से जल्द इस मुद्दे को सुलझाने की बात की जाएगी, क्योंकि 7 नवंबर से परीक्षा और परीक्षा से पहले अगर विवाद को नहीं सुलझाया गया तो अभ्यर्थियों के जीवन के साथ बड़ा खिलवाड़ होगा। सरकारी अधिकारियों का कहना है कि कैबिनेट की बैठक में बात को रखा जाएगा, पर वो कैबिनेट की बैठक कब होगी, कैसे होगी, इस पर कोई चर्चा नहीं है। सरकारी अधिकारियों का ये भी कहना है कि 10-20 लोगों के लिए नियम नहीं बदले जाते। उनके नज़र में कॉमर्स पीड़ित, संगीत शिक्षक, अपेयरिंग कैंडिडेट सब ऐसे अभ्यर्थी हैं जो 10-20 की संख्या में ही हैं। STET 2019 पीड़ितों की सुध लेने वाला आप कोई नहीं। अब अंत में अभ्यर्थी क्षुब्ध होकर पटना हाई कोर्ट की शरण में जाएंगे। इसके लिए 13 अक्टूबर 2019 को पटना गांधी मैदान गांधी मूर्ति के पास अभ्यर्थियों की एक आपात बैठक बुलाई गई है। अगर आप STET पीड़ित अभ्यर्थी हैं और चाहते हैं कि आपके भविष्य का फैसला आपके पक्ष में हो, तो इसके लिए 13 अक्टूबर 2019 को प्रातः 10 बजे पटना गांधी मैदान में ज़रूर पहुंचे और उसी दिन आगे हाई कोर्ट में जाने के निर्णय पर चर्चा होगी। अभ्यर्थी अब कोर्ट केस करेंगे पटना हाई कोर्ट में, ये अब साफ हो गया है क्योंकि शिक्षा विभाग को बहुत मौका दिया गया पर शिक्षा विभाग ने किसी प्रकार का कोई भी वक्तव्य जारी नहीं किया है। 13 अक्टूबर 2019 ये वो दिन है जब अभ्यर्थियों की बैठक होगी। आप सोच सकते हैं, शिक्षा विभाग का कहना है कि 10-20 लोगों के लिए नियम नहीं बदले जाते, तो अब अगर आप 10-20 की संख्या में आएंगे तो सही में आपके भविष्य का फैसला नहीं हो पाएगा। जो भी पीड़ित अभ्यर्थी हैं वो चाहे किसी भी पैमाने पर पीड़ित हों, वो पटना गांधी मैदान पहुँचे 13 अक्टूबर 2019। SHIKSHA SUDHAR रोजगार हर कदम आपके साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।